हलो दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे उनलाइन चैनल अराध्या अरेस एकड़िमी में दोस्तों राजस्तान में आयो जीत BSTC और दोस्तों P-TET इन दोनों परिक्षाओं के लिए दोस्तों राजस्तान इतियास के टोप 150 प्रेसन में आज आपके लिए लेक्याया हूँ जो आपकी प्रतियों की प्रिक्षाओं के लिए अतियंत भैतोपून है दोस्तों अगर आप ये BSTC और P-TET की एकजाम पास करना चाते हैं जिसमें राजस्तान जी के कि आपको 50 प्रेसन देखने को मिलेंगे अगर आप 50 में से दोस्तों 45 प्रेसन या 50 प्रेसन सही करना चाते हैं तो दोस्तों इन 150 प्रेसनों को रट लेना और आरद्यारेस एकेडिमे के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना 1534 में ठीक है तो इसमें बीन नंबर का उपसन है वो इसका राइट अंसर हो जाएगा 2 प्रेसन देखिये दोस्तों राजस्तान के एक राजा का दूसरे राजा से होने वाला पत्र वेवार को कहा जाता था राजस्तान के एक राजा का दूसरे राजा से होने वाला पत्र वेवार को क्या कहा जाता था राइट आंसर हो जाएगा दोस्तो इसका वो है क्या कहते थे उसको उसको खरीता बोलते थे दोस्तो ठीक है बी नमबर का उप्षन राइट आंसर ती नमबर प्रेस ने वेली कृष्णर रुकमनीरी की रचना किसने की थी तो दोस्तों किसने की थी तो ये की थी परत्वी राज राठोडने बी नमबर का उप्षन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा आगे देखी दोस्तों चार नमबर प्रैस ने गिरी सुमेल के युद में बीकानेर के किस सासक ने सेर साह की साहता की थी तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि मालदेव और रावजेटसी के मदे 1541 के अंदर दोस्तों एक पाहेबा का युद लड़ा गया था ठीक है और इस पाहेबा का युद में रावजेटसी है वो मारा गया था और रावजेटसी का बेटे का नाम था दोस्तों कल्यानमल ठी उस समय दोस्तो मारवाड का जो सासक था माल देव था और माल देव ने चारो तरफ आतंक मचा रखा था माल देव ने मेड़ता पर भी अपना दिकार कर लिया था और मेड़ता का जो वीरम देव था वो भी दोस्तों सेरसा सूरी के पास में चला जाता है और उसके बाद में दोस्तों सेरसा सूरी है वो माल देव को अधिनता स्विकार करने के लिए कहता है लेकिन माल देव मना कर देता है और इस वज़े से दोस्तों ये गिरी सुमिल का युद होता है जनवरी पंदरा सो चम्वालिस में और इसमें दोस्तों कल्यानमल का जो छोटा भाई है भीम ठीक है कल्यानमल है ये इसका छोटा भाई है भीम ये सेरसा सूरी को आकर्मन करने के लिए प्रोचसाइद करने में मुख्य भूमी का निबाई थी इसने याद रखना ठीक है भीम याद रखना और देखो भीम को गई भोम्रो बाहुडू कहते हैं यानि कि चली गई दर्ती को वापिस लाना ये भीम को कहते हैं ठीक है और वैसे कल्यानमल इसका राइट आंसर होगा इस प्रेसन का और जैसे ही दोस्तों ये युद हुआ था और युद में सेरसा सूरी के मुझसे बरबद सब्द निकले थे तो वो सब्द कोन से थे कि बोलो सूरी राजियों गिरी गाट गमसान मुठी खातर बाजरी खो देतो हिंदवान एक मुठी बरबादरी के लिए हिंदुस्तान की वाजशाथ खो देता गिरी सुमेल के युद में ये कहा था ये बी नमबर का उप्शन राइट अंसर आगे देखिए दोस्तों राजस्तान की निम्न मेशे कौन से रियासत बिर्टिस काल में मराथो एवं पिंडारियों के आकर्मन से बची रही तो कौन से रियासत बिर्टिस काल में मराथो एवं पिंडारियों के आकर्मन से बची रही महराजा राय सिंग को किस कृति में राजेंद्र कहा गया है तो दोस्तों विकानेर के महराजा राय सिंग को कौन सी कृति के अंदर राजेंद्र कहा गया है तो इसका राइट आंशर हो जाएगा वह दोस्तों करम चंद्र करम चंद्र वन्चोद किर्तम का व्यम यह पुस्तक ह गया है महराजा राय सिंग को तो इसमें सी नंबर का उप्शन राइट आंसर हो जाएगा और क्या का जाता है महराजा राय सिंग को तो राजपुताने का करण भी कहा जाता है नेक्स्ट कुशन है राजस्तान में मूर्तिक अलाका सुवेवस्तित विकास किस काल में सुरू हुआ तो दोस्तों कौन से काल में सुरू हुआ था तो ये मौरिय काल में सुरू हुआ था A number option right answer next question है तो वो कौन सी थी right answer हो जाएगा वो है परवप करणी सबा क्या हो जाएगा परवप करणी सबा इसका right answer हो जाएगा C number option next है आगे देखिए अलवर के महराजा जैसिंग का देहान्त हुआ अलवर के महराजा जैसिंग का देहान्त हुआ तो ये दोस्तों कहां पर हुआ था तो ये पेरिस में हुआ था तीक है हस्मत वाड़ा राजा किसको कहा है फार्शी त्यासकरों ने तो ये कहा है दोस्तों माल देव को किसको कहा है माल देव को कहा है तो इसका right answer ए नमबर का option right answer next सपाद लक्स के चोहान वंस का संस्थापक कौन था तो कौन था दोस्तों सपाद लक्स के चोहानों का संस्थापक तो वो था दोस्तों वासुदेव चोहान बी नमबर का option right answer बारा नमबर का परिसने चोहानों का मूल इस्तान माना जाता है चोहानों का मूल इस्तान दोस्तों सपाद लक्स माना जाता है सी नमबर उप्षन राइट आंसर तेरह नमबर का प्रिशन है अलावदील खिल जी ने किस दुर्ग को जीत कर उसका नाम खेरबाद रखा था तो दोस्तो खेरबाद है ओओ शिवाना दूर्ग को जीत कर उसका नाम है वो कंगा जेडेव के नाम से चांडी के सिख्य और किस चोहां स चांसक ने चलाए थे तो स्रीय अजेडेव के नाम से चलाइ थे अजेराज ने सिख्ये ठीक है तो इसका right answer हो जाएगा वो है अजयराज ने चलाए थे दोस्तों और अपनी पत्नी सोमलवती के नाम से भी इन्होंने शिक्के चलवाए थे तो A number का option right answer और और क्या किया था जयराज ने अजमेर सहर की स्थापना की थी 1113 में नेक्स्ट मेवाड में दासी पुतर बनवीर को हटा कर महराना उदेश सिंग को सियासन पर बिठाने में किसने सायता की तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तों राव माल देव ने बी नमबर का option right answer next आगे देखे सहासमल द्वारा इस्तापित शिरोई के किस सासक ने इस इंडिया कंपनी से संदी की तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तों सीव सिंग ने की थी ठीक है किस ने की थी सीव सिंग ने की थी सी नमबर का जो option है वो इसका right answer हो जाएगा next question है 17 नमबर का प्रश्ञेंध की समादी है तो दोस्तों राव चंदर सेंग वो कहां पर है तो ये सच्याप में है राव चंदर सेंगी समादी जो पाली जिले के समीब है तीक है सारण के पाड़ियों के समीब next दे 18 आगवने नागोड़ दरबार का बाई जीत किया तो दोस्तों गुनिश नमबर प्रेशन है माराना परताब का पत परदसक माना जाता है तो किसे माना जाता है तो राव चंदर सेन को दोस्तो माराना परताब का पत परदसक माना जाता है नेक्स्ट है वहें पर्थम राजपूच सासक जिसने अपनी रणनीती में दुर्ग के इस्तान पर जंगल और पहाड़ी छेतर को अधिक मैत्व दिया तो राइट अंसर रो जाएगा इसका वो है दोस्तो राव चंदर सेन तो इसमें बी नमबर उप्शन राइट अंसर आगे देखें 121 नमबर प्रेस्ट ने कि सासक की मर्तिव पर औरंग जेब ने कहा था कि आज कुफर यानि कि धरम विरोध का दरवाजा तूट गया तो ये दोस्तो जस्वन सिंग की मर्तिव यानि कि महराजा जस्वन सिंग पर्थम की मर्तिव पर औरंग जेब ने ये कहा था कि आज कुफर का दरवाजा तूट गया 22 नमर प्रेस्ट ने समराट जांगिर ने दल थंबन की उपादी परदान की थी तो किसे परदान की थी ये दल थंबन ठीक है थै है यहाँ पे दल थंबन की उपादी है समराट जांगिर ने किसे परदान की थी तो राव गज़ सिंग को तीक है यह उपादी परदान की थी तो डी नमबर का ओप्सन राइट आंसर नेक्स्ट सवाई जैसिंग अंतिम हिंदु नरेश थे जिन्होंने जैपुर में अस्वमेग यग संपन करवाया इस यग में पुरोहित का कारिय किसने किया था तो दोस्तो पुरोहित का कारिय है वो किसने किया था तो ये किया था इसने किसने तो पुंडरिक रतना करने किया था C नमबर का option right answer 24 नमबर प्रेस्ट ने राणी उमादे जो इतियास में रूठी राणी के नाम से प्रशिद है किस राठोड सासक की पत्नी थी तो दोस्तों ये कौन से राठोड सासक की पत्नी थी तो राओ माल देव की दोस्तों ये उमादे है ये पत्नी थी और पत्री की सकी थी तो जरसल मेर के सासक लून करन की पत्री थी ठीक है तो इसका A number option right answer next मदन साही सिक्के की स्रियासत में परचली थे तो ये परचली थे दोस्तों जालावाड में D number का option right answer दोस्तों ये प्रेशन है ये सारे के सारे परिक्षा में पूछे जा चुके हैं ठीक है और सभी परिक्षा के लिए दोस्तों ये बहुत ज़्यादा महतोफोण है तो इन प्रेशनों को दोस्तों रट ले अगर आप इन प्रेशनों को देख लेते हैं दोस्तों आपका रिवीजन है वो परिक्षा के लिए वो हो जाएगा आगे देखिए जेता एवं कुपा कौन थे तो ये मालदेव के सेनपती थे C number का option right answer आगे देखिए महाराना सांगा की समाधी है तो कहाँ पर है महाराना सांगा की समाधी तो ये दोस्तों मांडलगड भीलवाड़ा में है महाराना सांगा की समाधी नेक्स्ट वें आगे देखिए कौन सा यूग में ऐस संगत है कौन सा युग में ऐस संगत है तो यहाँ पर देखिए दोस्तो गलत कौन सा दे रखा है तो आप देखो यहाँ पर पता चल गया होगा कुमबा का धर्म गुरू महेस बटे यह गलत दे रखा है दोस्तो यहाँ पर कुमबा का दर्बारी कभी कहना व्यास था कुम्बा का संगीत गुरु कौन था सारंगदर कौन था सारंगदर ठीक हैँ यहाँ पे गलत क्या दे रखा है तो दोस्तों आप सबी को पता है कि कुम्बा का जो धर्म गुरु है वो यहाँ neighbor गलत दे रखा है आगे देखिए दोस्तों इसमें D नमबर का उप्शन देखिए कुमबा का परधान सिल्पी मंडन ठीक है? कुमबा का परधान सिल्पी कौन था? तो वो था दोस्तों इसमें मंडन ठीक है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों इसमें कौन सा? तो C नमबर का उप्शन कुमबा का धर्म गुरू यहां पर गलत दे रखा है महिश भढ़ दे रखा है जो की इसमें गलत है ठीक है? आगे देखिए दोस्तों गुर्ण 30 नमबर प्रेस ने वेह शासक जिसे मुंच्शी देवी परशाद्दे राजपुताने का करण की संग्या दी थी तो दोस्तों राजपुताने का करण किसको का गया है? तो इसका राइट आंसर मैंने भी आपको बताया था कि राजपताना का कंड है वो विकानेर के महराजा राइस सिंग को कहा गया है ठीक है तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा A नमबर का उप्षन राइट आंसर नेक्स्ट है आगे देखिए वीर दुर्गादास राठोड ने पारवाड की गद्धी पर बिठाने में किस सासक किस सायता की थी तो दोस्तो महराजा अजित सिंग किस सायता की थी दोस्तो दुर्गादास राठोड ने ठीक है C नमबर का उप्षन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा आगे देखिए दोस्तो इसमें 31 नमबर प्रेस ने आहड को अपनी राजदानी बनाया किसने बनाया तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तो वो है किसने तो अलट ने बनाया था दोस्तो आहड को अपनी राजदानी B नमबर का उप्षन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा और मेवाड में सरोपर्थम नोकर साही वेविस्ता भी दोस्तो अलटने प्रारंबे की थी नेक्स्ट गुहिल वंस की नीव डाली तो दोस्तो गुहिल वंस की नीव है वो किसने डात ली तो गुहा दिते ने डाली थी ये नमबर का option राइट आंसर 33 नमबर प्रेस ने नेपाल में गुहिल बंच की नीव डाली तो किस ने डाली तो वो डाली दोस्तों कुम्ब करणने A नमबर का ओप्शन राइट आंसर 34 नमबर प्रेस ने चितोड में समिदेश्वर मंदिर का निर्मान करवाया चितोड में समीदेश्वर मंदिर का निर्मान करवाया तो किस ने करवाया तो ये करवाया दोस्तो परमार राजा भोजने ठीक है परमार राजा भोजने C नमबर का option right answer आगे देखे 35 नमबर प्रेशन है चितोड के पर्थम साके में अलावदीन खिलजी के साथ इतियासकार था चितोड का पर्तम साका यानि कि 1303 इस्वी में अलावदीन के साथ कौन था चितोड के पर्तम साके में तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अमीर खुस्तरो डी नमबर का उप्षन राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है आगे देखे कांचन गिरी नाम है तो दोस्तों कांचन गिरी नाम है तो ये किसका नाम है तो ये जालोर दुर्ग का नाम है सी नमबर का उप्षन इसका राइट आंसर हो जाएगा 37 नमबर प्रेशन है किसके समय में अफगान आकर्मनकारी नादिर साहर ने दिल्ली पर आकर्मन किया तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है जगत सिंग दितिये के ए नमबर का उप्शन राइट आंसर स्वामी भक्त पन्ना दाय ने अपने पुत्र का बलिदान देकर उदेशिंग को बचाया उनके पुत्र था उनके पुत्र का नाम क्या था तो दोस्तों पन्ना दाय के पुत्र का नाम था चंदन ठीके चंदन का बलिदान दिया था और उदेशिंग को बचाया था तो इसमें A नमबर का उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है आगे देखे राजस्तान में त्याटा टोपे को सरण देने वाला सामन्त था तो वो था दोस्तो कोठारिया का रावत जोद सिंग तो इसमें B नमबर का उप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है होडा समेलन आईजित करवाया तो दोस्तो किसने आईजित करवाया था यह होडा समेलन यह आईजित करवाया था दोस्तो महराणा जगत सिंग दितिये ने महराणा जगत सिंग दितिये ने दोस्तो यह होडा समेलन आईजित करवाया था अलावदीन की जालोर विजे का परमुक कारण क्या था तो देखे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दहिया राजपुच सरदार विकशा दुरा दोस्तो विश्वास गात किया गया था इसकी वज़े से दोस्तों ये ही परमुक कारण माना जाता है जालूर विजे का ठीक है तो इसमें D नमबर का उप्सन राइट आंसर जहांगीर ने बुंदी के जिस सासक को सर बुलंदराई की उपादी दी थी वह सासक कौन था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है राव रतन हडा ए नमबर का उप्सन राइट आंसर नेक्स्ट कुशन है 43 नमबर प्रेस ने निम्न को सुमेलित कीजिए एक तरफ है सासक दूसरी तरफ है रियासत यानि कि दोस्तों कौन सी रियासत का कौन सा सासक था यह अपने को इसमें बताना है ठीक है तो दोस्त सिंग है यह वागड रियासत का सासक था डूंगर सिंग है यह दोस्तों डूंगरपुर का सासक था जगमाल है दोस्तों जगमाल है यह बांसवडा का सासक था और रावत विका है यह परताब गड़ का सासक था तो इस प्रेसन का राइट आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार चारो के चारो इसमें सही समयलित हैं तो इस प्रहस्न का right answer दोस्तो बी नंबर का option हो जाएगा जिसमें 1,2,3,4 दे रखा है इसमें देखिए मेवाड के किस महाराना ने 1818 इस्वी में इस्ट इंडिया कंपनी से संदी की तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है महाराना भीम सिंग ठीक है तो इसमें C नंबर उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है महाकवी बिहारी किस सासक के दर्बारी कवी थे तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें जैपुर्ण रेस मिर्जा राजा जैसिंग के ये दोस्तों दर्बारी कवी थे कौन बिहारी ठीक है बी नंबर उप्शन राइट आंसर चीनारीस नमबर प्रेस्थन इसमें देखिए दोस्तों सुमेलित कीजिए एक तरफ है प्रसस्ती समंधित और दूसरी तरफ है सासक, निकि कोंशी प्रसस्ती की रचना किस सासक के समय हुई थी, या कौंशी वंद से समंधित है, वो अपने को इसमें बताना है, तो यहां पर इसका right answer हो जाएगा पहले गा तो पहला ही हो जाएगा दूसरा है जूनागड प्रसस्ती तो यहां पे देखिए जूनागड प्रसस्ती है यह दोस्तो महराजा राय सिंग की प्रसस्ती है दोस्तो यह ठीक है तो महराजा राय सिंग के समय ये प्रशस्ती लगवाई गई थी जुनागड प्रशस्ती और जगनात राय प्रशस्ती ये दोस्तो महराजा जगज सिंग के समय लगवाई गई थी और बिजोलिया सिलालेक है ये दोस्तो चोहानवन से समन्दित है तो इसलिए इस प्रैसन का र राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सी नमबर का उप्शन नेक्स्ट है बोल्यो सूरी राजियों गिरी गाट गमसान मुठी खातर बाजरी खो देतो हिंदवान यानि कि एक मुठी बर बाजरी के लिए हिंदुस्तान की बाजसाथ खो देता यह हैं वाक्य किसके थे तो सेरसा सूरी के वाक्य थे सी नमबर उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है आगे देखिए कौन सा कथन ऐसते है तो दोस्तों यहां पे देखिए कौन सा कथन है वो ऐसते है बहुती अच्छा प्रैस्टन है दोस्तों तो दोस्तों देखिए यहां पे चार राजा दे रखे हैं और अपने को बताना है कि दोस्तों इनमें से कौन सा गलत है अब देखिए दोस्तों आगे यहां पे दे रखा है दोस्तों महराना परताब महराना परताब का जन्म है वो दोस्तों कब हुआ था नो मई को इनका जन्म हुआ था पंद्रा सो चालिस को ठीक है महराना परताब का देहां था है वो गुनिस जन्वरी पंद्रा सो सत्यान्म में इनका देहां था बिल्कुल सही है ठीक है आगे देखिए हल तो हल्दी गाटी का यूद्र, ठीक है, बिल्कुल सही बात है, अब देखे दोस्तों आगे इसमें महारणा परताब दे रखा है, ठीक है, और महारणा परताब के बारे में दोस्तों आप सभी को पता है, कि महारणा परताब सासक कब बने थे, तो दोस्तों महारणा परताब है ये 1572 इस्वी में ये सासक बने थे और यहां पी दे रखा है दोस्तों 15. 01 थीक है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा D नंबर का deduction क्योंकि ये कथन है ये गलत है गेतर दे रखा है बहतर में बने थे सासक नेक्ष्ट है पर्त्विराद चोहान का समकाली इन गेडवाल सासक था तो वह कॉन था वो था दोस्तो जैचंद गेडवाल डी नमबर का उप्ש cats right answer आगे देखे निमनलिकित में से किसे रावल की उपादी प्रदान की गई थी तो रावल की उपादी दोस्तों किसे परदान की गई थी तो बपा रावल को रावल की उपादी परदान की गई थी 51 नमबर प्रेस ने बिकानेर के किस सासक को जांगल दर बादस्या की उपादी से समानित किया गया तो जांगल दर बादसे की उपादी दोस्तों किसको दी गई तो माराना करन सिंग को दी गई थी ये जांगल दर की बादसे की उपादी ठीक है C नमबर का उप्षन राइट आंसर नेक्स्ट है परत्विराद चोहान की अलपायू में सासन का परबंद कौन करता था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है उनकी मा करपूरी देवी A नमबर का जो उप्षन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है तरेपन नमबर प्रेसन है इसमें देखिए बेगम मर्यम उजमानी के नाम से कौन परसिद थी बेगम मर्यम उजमानी के नाम से कौन प्रसित थी तो दोस्तो राजा भारमल की पुत्री जो अकबर की पतनी थी ठीक है ये दोस्तो मर्यम उजमानी के नाम से प्रसित थी ये उपादी है वो दोस्तो अकबर ने दी थी नेक्स्ट आगे देखिए चोवन नमबर प्रेस ने ओरंग जेब दुवारा माही भरातिव की उपादी से किसे समानित किया गया तो माही भरातिव की उपादी दोस्तों किसको दी गई तो ये महराजा अनूप सिंग को दी गई थी दोस्तों ये तो इसमें बी नमबर का उप्शन राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोटा रियासत का वीर दुर्गदास राठोड किसे का जाता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है जाला जालिम सिंगो तो डी नमबर का जो उप्शन है वो इसका राइट आंसर हो अपने पती को निशानी की तोर पे अपना सिर काट कर दे दिया था, तो दोस्तो सिर मांगे सेनानी सर काट दियो स्थरानी तो ये दोस्तो सहल कवर के बारे में ये कहा जा रहा है, तो इसका राइट अंसर C अंपर ओप्शन हो जाएगा, next है, राजस्तान में वेस्टब धर्म का उलेक सरोपर्थम किस अभिलेक में मिलता है तो दोस्तों वेस्टब धर्म का उलेक है ये गोषुन्डी अभिलेक में मिलता है D नमबर का उप्सन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा Next 58 नमबर प्रेस्टन सुमेलित कीजिए एक तरफ शिलालेक दे रखा है दूसरी तरफ प्रसस्ति दे रखी है तो दोस्तो सुमेलित करना है यानि कि कौन सी प्रसस्ति की स्ताबना कब की गई थी यह अपने को इसमें बताना है तो यहां पे देखिए कीर्टी इस्तंब प्रसस्ति की रचना है वो दोस्तो 1460 इसमें की गई थी और दोस्तों यहां पे देखिए स्रंगार रिशी स्रंगार रिशी का जो सिलालेक है यह दोस्तों कब लगवाय गया था यह लगवाय गया था 1428 इस्वी में यह सिलालेक है लगवाय गया था और दिलवाडा का जो सिलालेक है वो दोस्तों कब लगवाय गया था तो य जोलिया का सिलालेक है ये दोस्तो 1170 इस्वी में ये लगवाए गया था ठीक है तो यानिकी इस प्रेस्टन का राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें 4-3-2-1 चार-3-2-1 बी नमबर का उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है 59 नमबर प्रेस्ट ने विकानेर के किस सासक ने मुगलों की जीवन परियंत सेवा की तो उनका नाम था दोस्तो कौन तुम्हाराजा राइस सिंग सी नमबर का उप्शन राइट आंसर आगे देखिए निमन में स किस को मारवाड का भूला बिस्टरा नायक कहा जाता है यानि कि मारवाड का भूला बिस्टरा राजा राव चंदर्शेन को कहा जाता है दोस्तों सी नमबर का उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट सुमेलित कीजिए एक तरफ सिक्के हैं दूसरी तरफ रियासत है तो यहां प यह दोलपूर के प्रुशिद हैं ठीक है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार तो यानिकी इस प्रस्ट का राइट आंसर बी नंबर का ओप्शन हो जाएगा नेक्स्ट क्विशन है 62 नमबर प्रेस ने जू नागट दुर्ग बिकानेर का निर्मान किसने करवाया था तो ये करवाया था दोस्तो किसने तो महराजा राय सिंग ने करवाया था C नमबर का औप्सर र polít अंसर हो जाएगा नेक्स्ट आ जै जयब पूर के कच्वाह सासक एवँं अक्बर के सरवादिक विश्वck राजपूत राजा मान सिंग को काबूल का सुभेदार कब बनाया गया तो ञीक्वेदार स्कूत तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो राजा मान सिंग ठीक है राजा मान सिंग को सरवादिक मनसब परदान किया गया था नेक्स्ट है औरंगजेब की मर्त्यू के बाद उसके उत्रादिकारी बहदुर सा ने किस रियासत की राजदानी का नाम मुमिनाबाद रख दिया था तो कौन सी रियासत का नाम है वो मुमिन अबाद रख दिया था तो आमेर रियासत का नाम है वो मुमिन अबाद रख दिया था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा C नमबर का उप्शन राइट आंसर आगे देखिए एक लिंग जी के मंदीर के दक्षणी दवार की प्रसशती किसके समय उतकेंड की गई तो दोस्तों ये की गई महराना रायमल के समय के दक्षणी दवार की प्रसशती लगवाई गई थी नेक्स्ट आगे देखे 67 नमबर प्रेस ने गुहिल वंस के बापा से लेकर कुमबा तक की विस्तरित वंसावली एवं उनकी उपलब्दियों का वर्णन है दुबार देखे दोस्तों इसमें क्या दे रखा है कि गुहिल वंस के बापा रावल से लेकर कुमबा तक की विस्तरि वनसावली एवंट पुलबदियों का वननन है तो वो किस में मिलता है तो वो किरती इस्तंब प्रशस्टी में मिलता है बी अंबर का स्वार्य यहां Strange रिशी की आशिरवाद से यानि कि हारित रिशी की करपा से बपा रावल को दोस्तों राज्य प्राप्ति हुई थी तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो प्रसस्ति कौन सी थी तो वैदनात प्रसस्ति थी वो वैदनात मंदिर प्रसस्ति ए नंबर का ओप्शन राइट आंस था नेक्स्ट जो डृडब राखो धर्म को ती ही राखे करतार किस यह जो सब्द हैं वो किस Raja के Raja Chinur मेंузत थे तो यह मेवाड के Raja Chinur में यह अंकित थे यह सब्द तेघ है नेक्ष भाड के पर ने औरंञ्येव के दिरूद अजित सिंग की साहिता की थी तो दोस्तों किस ने की थी तो ये की थी दोस्तों महराना राज सिंग ने औरमजेब के विरुद अजीज सिंग की सायता की थी नेक्स्ट है आगे देखिए बहतर नमबर प्रेस ने सामाने वेक्तियों के ग्रहें कुआ बावडी तालाव राजमहल आदी के निर्मान विश्यक जानकारी किस करंथ में मिलती है तो दोस्तों ये जानकारी है ये अप अपने वे जानकारी प्राप्ते होती है डी नमबर का उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है राजस्तान का वह सासक जिसे हिंदू सुर्तान एवं अभिनव बटाचारी कहा गया है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है राना कुमबा बी नमबर का जो उप्शन है वो दासियां उप पतनी के रूप में स्विकार कर ली जाती थी उन्हें कहा जाता था तो दोस्तों राजस्तान में जो दासियां उप पतनी के रूप में स्विकार कर ली जाती थी उन्हें क्या कहा जाता था उन्हें कहा जाता था दोस्तों खसावन पासवान पड़दायत ये तो, इस प्रसन का राइट आंसर हो जाएगा, उपरवक्त सभी, D. नमबर का उप्शन सही उत्र, nächste, कोटा राज्य का संस्तापक कोन था, तो, कोटा राज्य का संस्तापक था, दोस्तों, Mahdası Singh, D. नमबर का जो उप्शन है, वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, नेक्स्ट है मेवाड के जावर में चांदी की खान किस के समय प्राप्त हुई तो ये प्राप्त हुई दोस्तों राणा लाखा के समय है तो ए नमबर का उप्शन राइट आंसर अलावदीन खेल जी ने 308 इश्विमे किस दुरुग को जीत कर उसका नाम खेराबाद रखा 308 में कौन रजीता था तो सुवाना दुरुग को जीता था 1308 में सिवाना दुब जीता और फिर तीन शालवाद में जालोर दुब के जीत लिया था अलाउदिन खेल जीने next है तोमस रोक किस वर्स रज़स्तान आया याchae दोस्तो 1615 एसवाइ में रज़स्तान आया था next है 799 प्रेस ने मेवाड की इतियास में सासन का त्याग कर सोतेले भाई को राजा स्विकार करने की 20 में परतिग्या किसने ली थी तो ये ली थी दोस्तो चूंडा ने ठीक है डी नम्बर का उप्शन इसका राइट आंसर नेक्स्ट बपारावल का मुल नाम क्या था तो वो दोस्तो काल बोज था क्या नाम था काल बोज बपारावल का मुल नाम नेक्स्ट राणा कुमबा मेवाड की गद्दी पर कब बैठे तो ये बैठे दोस्तो कब ये बेठी 1433 एस्वी में महराना कुंबा है वो गद्दी पर बैठे थे नेक्स्ट आगे देखिए बैयाशी नमबर प्रेस ने हवा महल का निर्मान कब और किस ने करवाया तो दोस्तो हवा महल का निर्मान है वो 1799 एस्वी में सवाई परताब सिंग ने करवाया था ठीक है हवा महल का निर्मान डी नमबर का उप्सन राइट आंसर नेक्स्ट है प्रशिद मुस्लिम संते क्वाजा मुईनोदीन चिस्ती किसके सासनकाल में अजमेर आये थे तो ये दोस्तों किसके सासनकाल में अजमेर आये थे तो पर्त्विराज तृत्ते के सासनकाल में अजमेर आये थे C नंबर का ओप्सन राइट आंसर नेक्स्ट है 1437 इस्वी में सारंगपुर का यूद किसके मद्दे हुआ था तो दोस्तो सारंगपूर का युद है आप सबी को पता होना चीए कि ये महराना कुमबा और मांडू के सुल्तान महमूद खिलजी के मद्दे यह युद हुआ था कौन सा सारंगपूर का युद कब हुआ था 1437 में तो D नमबर का ओप्शन राइट आंसर पिच्छा सी नमबर प्रेशन है परत्विराज के सासन परबंद समालने के बाद उसका पर्थम सेनिक अभियान किसके विरुद था तो दोस्तो किसके विरुद था तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तो अपने चचेरे भाई नागार जुन के खिलाफ ठीक है तो इसका पर्थम अभियान था ये सेनिक अभियान तो ए नमबर का ओप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है पर्त्विराज के सोरी पर्त्विराज ने किस यूद में मुहमद गोरी की सेना को बुरी तरह प्रास्त किया था तो दोस्तो तराइन का वो पहला यूद था जो 1191 में लड़ा गया था इस यूद में मुहमद गोरी को हरा दिया था पर्त्विराज चोहान तृ मुम्म्मद गोरी ने भारत के कई छेत्रों को विजित करने के बाद यहां का प्रसासन किसे सोपा था तो यह किसे सोपा था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कुटुबुदीन एबग को शोपा था ए नंबर का ओउप्शन राइट तो दोस्तो परतिव राज तृते है किस वर्स अजमेर का यहसाथ पिगाल नित. परती पिर्थ वर्स अजमेर का सासक बना तो इसका यहाई आज़ाए मतीर, स स्वीवमें गांज, किस्या संग्राम सिंग द्वारा किस युद में मुगल सासक बाबर की सेना को हराय गया था महारणा संग्राम सिंग द्वारा किस युद में मुगल सासक बाबर की सेना को हराय गया था तो आप सब्वे को पता है कि बयाना का युद ठीक है कब हुआ था तो दोस्तो 16 फरवरी 1527 को ये बयाना का यूद हुआ था और इस यूद में दोस्तो राणा सांगा की सेना ने बाबर की सेना को प्राजिते कर दिया था तो D-Number Option Right Answer Next is तराइंद के युद का विश्तर त्वीवरन किस गरंट में प्राप्थ होता है तो ये प्राप्थ होता है दोस्तो कौन से गरंट में तो परत्वीरा जराशों में ए नमबर का Option Right Answer नेक्स्ट खानवा इस्तान कहां है तो दोस्तों खानवा नामकिस्तान है वो कहां पर है तो ये रूपवास भरतपूर में है ए नमबर का ओप्शन राइट आंसर ठीक है और भयाना बरतपुर ये दोसरा है भयाना वाला यूद ये रूपवास बरतपुर में है दोस्तों ठीक है इंदू पत्थ तो किसी का आजाता था तो ये का आजाता था दोस्तों महाराणा सांगा को सी नमबर का उप्सन राइट आंसर देखिए सारे के सारे प्रसंद देखने हैं आपको बीच में छोड़ना मत कीका के नाम से कौन लोग पिरिये थे तो कौन थे तो दोस्तों मारणा परताब होगे बच्पन का नाम था कीका नेक्स्ट है खानवा के युद में राणा सांगा की हार का कारण था तो क्या कारण था तो देखिए मारणा सांगा का परत्थम विजय के बाद तुरंथ ही युद ने करके बाबर की सेना को तैयारी करने का समय देना दूसरा था पुरानी युद तक्निक और तीसरा था दोस्तो बाबर की तुलुगमा युदपदती ये तीनों ही कारण थे दोस्तो महरना संगा के हारने के तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नमबर उप्षन नेक्स्ट है परताब की सेना के हरावल का निर्तरत्वर किस ने किया तो हरावल का निर्तरत्वर किया था दोस्तो यानि कि हरावल किसको बोलते हैं सेना का जो सबसे अगरिम भाग होते हैं जो सबसे पहले युद़ करता है वो होता है दोस्तो हरावल तो इसमें उस सेना का निर्तरत्वर कर रहा था हाकीम सूर पठान तो डी नमबर का उप्षन राइट आंसर नेक्स्ट हल्दी काटी कौन से जले में इस्तित है तो ये दोस्तों राज समंद में है बी नमबर ऑप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है मेवाड के रक्षक के रूप में इसमन किया जाता है किसे इसमन किया जाता है तो ये दोस्तों बहमा साग को इसमन किया जा तो दोस्तों मुहम्मदाबाद रखा था तो इसमें सी नंबर का उप्शन राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट क्यूशन है दिवेर की जीत के बाद महारणा परताब ने अपना निवास इस्तान बनाया तो वो कौन सा बनाया तो वो बनाया दोस्तों उद्यपूर तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा उद्यपूर और नई राजदानी बनायी कौन सी चावंड 1585 में ठीक है नेक्स्ट दिवेर का यूद कब हुआ था तो दोस्तों 1582 में हुआ था यानि कि अक्टुम्बर 1582 में दिवेर का यूद हुआ था जिसे मेवाड का मेरा थन भी कहा जाता है किसने का था तो करनल जैम स्टोड ने का था ये नेक्स्ट है किस राठोड सासक ने जोधपूर राजे की सीमाओं का सरवादिक विस्तार किया तो दोस्तों वो था राव मालदेव दोस्तों 52 युद्धों के अंदर 58 परगने जीता था ये राव मालदेव ठीक है शुरुआत में इसके पास में यानि सी नंबर का उप्शन नेक्स्ट है राजस्तान का प्राचिंतम सिलाले कहा जाता है तो दोस्तों प्राचिंतम सिलाले कौन सा है तो वो है बरली का सिलाले ठीक है ये राजस्तान का सबसे प्राचिं सिलाले है नेक्स्ट है दिवेर का युद्ध किन किन के मद्दे हुआ था तो दोस्तो यह माराना परताब और मगल किलेदार सुल्तान खां के मद्दे दोस्तो यह युदु हुआ था दिवेर का युदु ठीक है तो इसमें ए नमबर का उप्शन राइट आंसर मुगल बादशा अकबर ने महरणा परताब को मुगल अदिनता स्विकार करने के लिए संधी प्रस्ताव लेकर अंतिम परियास के रूप में किसे बेजा था तो दोस्तों आप सभी को पता है कि महरणा परताब के पास में अकबर ने चार दूत बेजे थे तो सबसे अंतिम में गया था कौन तो टोडर मल डी नंबर का जो अप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट कुशन है आगे देखे 105 नंबर प्रेस्ट ने महारणा परताब ने अपना अंतिम इस्ताई जीवन कहां वेतित किया तो ये किया दोस्तों चावंड में कहां पर चावंड में किया था नेक्स्ट हल्दी गाटी युद के बाद महारणा परताब कहां गये थे तो दोस्तों ये कहां चले गये थे ये चले गये थे दोस्तों कुम्बल गड़ A number का option right answer Next अकपर का विरोध करने वाला राजपुताना का पर्थम सा सक था तो वो कौन था? वो थो दोस्त में रावचंदर सेन ठीक है? B number का option right answer Next महारणा परताब मत कर देना रावचंदर सेन था Next निम्न में से किस मुद्दे को लेकर मेवाड के महारणा संग्राम सिंग एमम मांडू के सुल्तान महमूद के बीच में युद्ध हुआ था तो दोस्तो किस को लेकर? तो इसका right answer हो जाएगा वो है दोस्तो मेदिनी राय को लेकर ठीक है? तो इसमें C number का option है वो इसका right answer हो जाएगा Next question है आगे देखिए दोस्तो 109 number प्रेस ने कुम्बा के सासनकाल में रणकपुर में जैन मिंद्रो का निर्मान 1449 इस्वी में 1449 इस्वी में कुम्बा के सासनकाल में रणकपुर में जैन मिंद्रो का निर्मान 1449 इस्वी में किसने करवाया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो जेन स्रेश्टी धरनक साहने ठीक है रनकपुर के जन्वंदिरों का निर्मान करवाया था सी नमबर का उप्शन राइट आंसर और ये कुमबा के मंत्री थे 110 नमबर प्रेश्ट निम्न में से किन वीरों ने महारणा परताब के जानने के बाद हल्दी गाटी का यूद लड़ा था तो दोस्तो उनका नाम था हकीम का सूर और भीम सिंग ने ठीक है तो इसमें C नमबर का उप्शन राइट आंसर 111 नमबर प्रेश्ट ने चितोडगड की किस राणी ने बादसा हुमायू से सायता मांगी थी तो ये मांगी थी दोस्तो किस ने तो राणी करना वती ने ए नमबर का उप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट कुंबा किसका परमभगत था तो दोस्तो कुंबा किसका परमभगत था तो ये विश्णू का परमभगत था कौन कुंबा नेक्स्ट है महारणा उदे सिंग ने उदेपूर की नीव कब डाली थी तो दोस्तों पंदरा सो गुण सट इस्वि में उदेपूर सहर की नीव डाली थी यानि की स्तापना की थी नेक्स्ट है महारणा उदे सिंग दितिय का राज अभिशेख किया गया तो कहां पर किया गया कुमबल्गड में भी नंबर का उप्शन है वह इसका राईट अंसर हो जाएगा आगे देखिए वेद्यनाथ मंदिर की प्रशस्ति लिखवाई तो दोस्तों किस ने लिखवाई थी ये तो ये महाराना संग्राम सिंग सेकेंड ने ये प्रशस्ति लिखवाई थी सी नंबर का ओप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है महाराना परताब का जन्म हुआ था दोस्तों कहां पर हुआ था तो ये कुंबल गड में हुआ था महाराना परताब का जन्म है नेक्स्ट है राग चंद्रोदे राग मंजरी नर्तन निर्ने आदी गरंतों की रचना किसने की तो ये की दोस्तों किसने तो पुंडरिक विठल ने ए नमबर का उप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा. नेक्स्ट है मान चरीतर की रचना की है तो दोस्तो मान चरीतर की रचना की है तो ये दोस्तो राय मुरारी दासने की है ठीक है तो इसमें C नमबर ऑप्शन रायट आंसर 119 नमबर प्रेसन है जैसिंग चरीतर की रचना की किसने की तो ये रचना की दोस्तो राम कवी ने ठींगे तो इसमें B नमबर का उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है आगे देखे जैसिंग को मिर्जा राज़क की उपादी परदान की तो दोस्तो किसने की थी ये तो ये सहां जाने की थी B नमबर का उप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है जैपूर नरेश सवाई जैसिंग ने किस युद में मराठो की सेना को पराजित किया था जैपूर नरेश सवाई जैसिंग ने किस युद में मराठो की सेना को पराजित किया था तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तो पिल सुद का युद ठीक है पिल सुद का युद तो इसमें B नमबर का उप्शन राइट आंसर जीज महुम्मद साई एवं जै सिंग कारी का नामक जोतिस गरंद की रचना की ये की दोस्तो सवाई जै सिंग ने D नमबर का उप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा अमीर खा पिंडारी को टॉंक का नवाब स्विकार किया गया तो दोस्तो 9 नमबर 1817 को ये टॉंक का नवाब स्विकार किया गया था नेक्स्ट है जैपुर को गुलाबी रंग दिया गया किसके द्वारा तो ये दोस्तो महराजा स्वाई राम सिंग दित्ये के द्वारा ये गुलाबी रंग दिया गया था नेक्स्ट है रन्थंबोर में चोहान वंस की शुरुवात किसने की तो दोस्तो परत्विरात तृत्ते के पुत्र गोविंद राज ने दोस्तो रन्थंबोर में चोहान वंस की इस्तापना की थी नेक्स्ट कुशन है दल पुंगल यानि कि विश्व विजेता की उपादी धारन की किसने तो वो की थी दोस्तो पर्त्विराद चोहान तिरते ने ए नमबर का उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है गागरोन का युद किनकी इनके मद्दे लड़ा गया था तो दोस्तो गागरोन का युद है ये महरणा संगराम सिंग एवाम मांडो के सुल्तान महमूद खिलजी के मद्दे यह हैं युद लड़ा गया था कौन सा दोस्तो गागरोन का युद ठीक है तो इसमें A नमबर का ओप्षन रैइट आंसर हो झाएगा 1518 में यह हैं युद लड़ा गया था नेक्स्ट निम्न में से किसे भारती अमूर्ती कीला का विश्वकोस कहा जाता है नेक्स्ट 131 नमबर प्रेसन हैं किस यूद में विजे के बाद भारत में मुगल सासन इस्ताई हो गया chef घूब है उसके बाद में दोस्तो भारत में मुगल सासन है यह इस्ताई हो गया था नेक्सट है इतियास प्रसिद किस युद में मारणा सांगा के नेतरतों में राजपुताना के अधिकांस राजपुत सासक मुस्लिम आकरांता के विरुद लड़े थे तो दोस्तों वो खानवा के युद में लड़े थे और खानवा का युद आप सभी को पता है कब हुआ था तो 17 मार्च 1527 को यह युद लड़ा गया था बी नंबर का उप्शन राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है 131 नंबर प्रेस ने इसमें देखिए महाराना परताब के अलावा राजपुताने का वह पहला सासक जिसने मुगल अदिन्ता स्विकार करने की अपेक्षा कष्टो का मारग अप 132 नंबर प्रेस ने इसमें देखिए निम्न में से किस राजपुत शासक ने अकबर के नागोड दर्बार यानि कि 1570 इश्वी में उपस्तित होने के बावजुद उसकी अदिन्ता स्विकार नहीं की थी यानि कि दोस्तों 1570 इश्वी में नागोड दर्बार लगा था राव चंदरसेन नेक्स्ट है नांद सायूप इस्तंब लेक की स्थापना की गई तो ये दोस्तों किस के द्वारा की गई तो ये सोम के द्वारा ये दोस्तों नांद सायूप इस्तंब लेक की स्थापना की गई ए नमबर का उप्सन राइट आंसर नेक्स्ट है विकानेर के स सक राव जैच्छी को हराकर 1541 इसवी में बिकानेर पर अधिकार करने वाले जोदपूर के महराजा थे तो दोस्तों कौन थे वो उनका नाम था राव मालदेव ठीक है मैंने आपको बताया था कि राव जैच्छी के अत्यागर दी और राव जैच्छी का बेटा था जिसका ना अंदर में फेंके गए सिलाले का नाम क्या था तो सिलाले का नाम था दोस्तों क्या तुमान मूरी का सिलाले था वो तो इसमें बी नंबर का उप्शन राइट आंसर आगे देखिए दोस्तों निम्न को सुमेलित कीजिए एक तरफ सिलाले का दूसरी तरफ है इस्तापना वर यहां पे देखी दोस्तों आपको क्या दिख रहा है तो देखिए दोस्तों यहां पे जो सामड़ी का लेक है सामुली का लेख है यह दोस्तो 646 इस्वी में लगा था यहनि कि सामुली की लेख की स्तापना है वो 646 इस्वी में की गई थी और आप पराजित आप पराजित की जो प्रसस्ती है ठीक है इसकी रचना है यह दोस्तो कब की गई थी तो यह 661 इस्वी में की गई थी कंसवा का जो शिला लेह है इसकी स्थापना दोस्तों 738 988 cute में की गई थी और 600 की ओर ुस्तों 138 इशी में इस्थापना की गई थी यह सिला लेख और प्रसरक्राश्थी आपे दे रखे हैं तो इसका राइंट अंसर secured हो जाएगा दोस्तों 3-4-2-1 3-4-2-1 यानि कि A number का जो option है वो इसका right answer हो जाएगा Next हरी के लिए नाटक किस के द्वारा रचित है तो दोस्तों ये किस के द्वारा रचित है तो ये विग्रे रात सतुर्थ के द्वारा रचित है D number का option right answer Next है मंदोर के राव चूडा राठोड की पुत्री हंसा भाई का विवा है किस के साथ हुआ था तो दोस्तों ये विवा है ये किस के साथ हुआ था तो ये राणा लाखा के साथ हुआ था नेक्स्ट है आगे देखे रगुकुल में या तो रामचंदर ने पितरबक्ती का जवलंत उदारने दिखलाया था या फिर गोहिल बंस के राजकुमार किसने तो चूंडा ने तो ए नमबर का उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है माराना कुमबा ने विज़यस्तम बनवाया तो दोस्तो ये विज़यस्तम है ये सारंगपुर के युद में विज़य के उप्लक्ष में बनवाया है तो इसमें बी नमबर उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है आगे देखे निम्न को सुमेलित करें एक तरफ मार दूसरी तरफ उनका राज्य रोहन कब हुआ है वो अपनी को इसमें बताना था ठीक है तो यहां पर देखिए दोस्तों कि महराना कुमबा महराना कुमबा दोस्तों 1433 में सासक मतलब राज्य विशेक इनका 1433 में हुआ था ठीक है 1572 में दोस्तों महराना परताब यानि कि राणा परताब का राज्य विशेक 1572 में हुआ था ठीक है तो यहां पर इसमें इसको ऐसे बता देता हूँ तीक है और महारणा सांगा का राजय विशेख है वो दोस्तों 1509 इस्वी में हुआ था और महारणा उदे सिंग का जो राजय विशेख है वो दोस्तों 1537 में हुआ था तीक है महारणा परताब का 1572 में और महारणा कुमबा का 1433 में यानि कि इस प्रैसन का राइट आंसर हो जा तो इसमें C नंबर का उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट कुंबलगड के द्रुग का परमुक सिल्पी था तो वो कौन था वो था दोस्तो मंडन कौन था मंडन नेक्स्ट जसलमेर के सासक मूल राज ने इस्ट इंडिया कंपनी से संदी कर राज्य की सुरक्षया का जिम्मा अ बादशा ने कोटा को बुंदी से सवतंतर कर नई रियासत बनाई थी किस मुगल बादशा ने कोटा को बुंदी से सवतंतर कर नई रियासत बनाई तो वो बनाई दोस्तों सहां जाने ए नंबर का उप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट निम्न को सुमेलित कर एक तरफ है युद्ध दूसरी तरफ है वर्स तो यहां पर देखें दोस्तो रणथम्बॉर का युद्ध है वो दोस्तों 1301 ज Walker सिमाना हुँद है यहां कि दोस्तों 1308 हीय में हुआ था जलोर का युद्ध 2311 में हुआ था और सारंगपुर का यूद है वो दोस्तो 1437 सीश्यू में हुआ था यानि कि इस प्राइसन का राइट आंसर क्या हो जाएगा 4-2-3-1 4-2-3-1 यानि कि ए नमबर का जो अप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट है 1348 सीश्यू में कल्यानपुर नगर वर्तमान करोली बसाया तो किसने बसाया था ये ये बसाया था दोस्तो किसने अरजुल पाल या दवने तो इसमें C नमबर का उप्शन राइट आंसर नेक्स्ट है आगे देखे हल्दी गाटी के युद में उपस्तित था तो कौन था उपस्तित तो वो था दोस्तो अलवदायूनी बी नमबर का उप्शन राइट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट यहाँ पे देखे निम्न में एसंगत है तो यहाँ पे देखे गागरोन का युद राणा सांगा एवं दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोदी के मद्दे यहें युद नहीं लड़ा गया था यह दोस्तो राणा सांगा और मांडू के सुल्तान महमूद खिलजी के मद्दे गागरोन का यूद लड़ा गया था 1518 इस्वी में तो यहाँ पे पहला गलत दे रखा है और ऐसंगत ही पूछा है तो अपना पहला ही राइट आंसर हो जाएगा बयाना का यूद राणा सांगा और बाबर के मद्दे हुआ था चितोड का यूद दोस्तो अकबर और मेवाड के उदे सिंग के मद्दे हुआ था कुंबलगड का यूद साहबाज खांके नितरतों में मुगल सेना एवं महरना परताब की सेनाओं के मद्दे हुआ था तो इस तो दोस्तो ये मैंने आज आपको जो टोप एक सो पचास प्रसंद करवाए हैं राजस्तान इतियास के जो बीस्टी सी और पीटेट एक्जाम के लिए भूत ज्यादा भैतुपुन है दोस्तो रत्यरस एकडिमी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस को सब्सक्राइब जरूर कर दें बेल आइकन को दबाएं वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें मिलते हैं दोस्तों नेक्स वीडियो में जय हिन जय भारत